इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।
नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो अयर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणम्। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः। कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोघ प्रक्षालित सकल भूतल मलकलंका मुनिभिरुपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञानतिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मनः प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूल ग्रंथकर्तारे श्री सर्वज्ञ देवास्तदुत्तर ग्रंथकर्तारे श्री गणधर देवा प्रतिगणधर देवा तेषां वचनानुसारमासाद्य आचार्य श्री कुंद कुंदामनाय आचार्य सूर्यसागरेण विरचितं श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगलमांगल्यं सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनम। संयम प्रकाश नाम का ये ग्रंथ हमारे सामने विराजमान है और विविध जीवों के लक्षण पूजन पद्धति के संदर्भ में यहाँ बतलाए जा रहे थे। जब पूजन की जाती है जिनेंद्र देव की, तो पूजन करने वाले कैसे होने चाहिए, पूजन कराने वाले कैसे होने चाहिए, पूजन पूजन का फल क्या होता है, पूजन की पद्धति, पूजन की विधि क्या होती है, किस प्रकार के जीवों को पूजन का किस प्रकार का फल लगता है आदि बहुत सारी बातें छोटी-छोटी सी यहाँ सिखाई जा रही थी।
और इस संबंध में दो ग्रंथों का यहाँ हवाला प्रस्तुत किया अपने सामने, एक जिन संहिता का और दूसरा धर्म संग्रह श्रावकाचार का, जिसके आधार पर नियम बतलाए जा रहे थे कि भैया इतने इतने गुण होने चाहिए पूजन करने वालों में। भाई साहब, भगवान की पूजन करना कोई साधारण काम थोड़ी ना है। फिर कई तरह की जिज्ञासाएं उठती है कि साहब इतने तरह के आप यदि गुण बतला रहे हो तो हमें एक बात का जवाब दो, तो फिर जिसमें ये गुण नहीं हो वो तो पूजन नहीं करे ना, कि नहीं। मुख्य रीति से ये जितनी भी बातें बतलाई गई है ये सब प्रतिष्ठाचार्यों की दृष्टि से, आयोजकों की दृष्टि से, कार्यक्रम के निर्देशकों की दृष्टि से, कार्यक्रम करवाने वालों की दृष्टि से, उसमें अपना पैसा लगाने वालों की दृष्टि से, इन सब दृष्टियों से ये बातें कही गई है। माने इनमें मुख्य रीति से तो वे ही सब लोग शामिल होंगे जो लोग आयोजक वर्ग में शामिल होते हैं। मेरे सामने दिखाई देने वाले बहुत सारे साधर्मी ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में आयोजक बने रहते हैं, जो आयोजक होते हैं। बहुत सारे प्रतिष्ठाचार्य हो सकते हैं, विधानाचार्य हो सकते हैं, विद्वान हो सकते हैं, पैसा लगाने वाले हो सकते हैं, दान देने वाले हो सकते हैं, कार्यकर्ता हो सकते हैं। उन सब में कम से कम ये सारे गुण जो ऊपर कहे हैं ये सब गुण जरूर होने चाहिए। देखिए आगे भी लक्षण प्रतिष्ठाचार्य के बताते हैं, जो बातें पीछे कही जा चुकी है लगभग उन्हीं सब बातों को कुछ कुछ रिपीट करते हुए फिर आगे बढ़ेंगे कि क्या पूजन, कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें पूजन नहीं करनी चाहिए, या ऐसे व्यक्तित्व हो सकते हैं कि जो, जिनको पूजन करना उचित नहीं है, जिनके माध्यम से, मैंने कई तरह की छोटी-छोटी सी बातें हैं। 351 नंबर पेज पर आगे और भी लक्षण प्रतिष्ठाचार्य के बताते हैं। जैसे क्या लक्षण है? लक्षणाभ्यासी जिनागम विशारद है, सम्यक दर्शन संपन्न है, देश संयम भूषित है, वाग्मी श्रुत बहुग्रंथ है, अनालस्य है, ऋजुः विनय संयुत है, पूतात्मा पूत वाग्वृत्ति है, शौचाचमन तत्पर है, सांगोपांगेन संशुद्ध है, लक्षण लक्ष्यवित निरोगी ब्रह्मचारी च स्वदाररत कोपि वा, स्वदारारत कोपि वा।
जल मंत्र व्रत स्नात है, निरभिमानी विचक्षण है, स्वरूपी सत्क्रिय है, वैश्यादिषु समुद्भव है इत्यादि। इसी प्रकार प्रतिष्ठा सारोद्धार ग्रंथ के प्रथम परिच्छेद में श्लोक नंबर 10 से 16 तक प्रतिष्ठाचार्य का स्वरूप दिया गया है। आगे भी प्रतिष्ठाचार्यों के संदर्भ में कुछ बातें कही है। प्रतिष्ठा सारोद्धार नाम का एक ग्रंथ है, इसमें भी प्रतिष्ठाचार्यों के संदर्भ में इसी तरह की कुछ बातें कहते हैं। कल्याणांग है, रुजाहीन है, सकलेंद्रिय है, शुभ लक्षण संपन्न है, सौम्य रूप है, सुदर्शन है। कितने सुंदर सुंदर बातें लग रही, पढ़ने में ही अर्थ थोड़ा थोड़ा सा आपके ख्याल में आ रहा होगा। कल्याण अंग है, वो हो कल्याण रूप अंग जिसके हों, रुजाहीन है, सकल इंद्रिय है, शुभ लक्षण संपन्न है, सौम्य रूप है, सुदर्शन है, विप्रो वा क्षत्रियो वैश्य है, विकर्म करणोज्जित है, ब्रह्मचारी गृहस्थो वा सम्यक दृष्टि है, निकषाय प्रशांतात्मा वैश्यादि व्यसनोज्जित व्यसनोज्जित है, दृष्टि सृष्टक्रिय है, विनयान्वित है, शुचि है, प्रतिष्ठा विधि वित्सुधि है, महापुराण शास्त्रज्ञ है, न चार्थार्थी न चद्वेष्टि। कितनी सारी बातें कह दी है। चलिए, इत्यादि विशेषण पदों से प्रतिष्ठाचार्य के प्राय वे ही समस्त विशेषण वर्णन किए हैं जो कि जैन संहिता में पूजक के और धर्म संग्रह श्रावकाचार में तथा पूजा सार ग्रंथ में पूजकाचार्य के बतलाए गए। कुल मिलाकर के ये सारे लक्षण जिनकी चर्चा कल तक हम आपके बीच में कर चुके हैं, वे ही सब बातें हैं भाई साहब। निरभिमानी होना चाहिए, निकषाई होना चाहिए, निर्लोभी होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए, अंग भंग नहीं होना चाहिए, सस्वर उच्चारण करने वाला होना चाहिए, शुद्ध बोलने वाला होना चाहिए, अनेक ग्रंथों का अनेक शास्त्रों का अभ्यासी होना चाहिए, लोकमान्य होना चाहिए। बहुत बड़ी चीजें हैं ये, जिसकी दुनिया में जिसकी लोक में मान्यता हो ऐसा व्यक्ति होना चाहिए। अरे लोग दुनिया ये कहे ये किसको बुला लिया, ये किसको बुला लिया, हम इसकी उपस्थिति स्वीकार, ऐसा ऐसा तो कम से कम नहीं होना चाहिए। ये सब बातें कही थी। चलिए थोड़ा सा प्रकरण को आगे गति देते हैं हम इसी पूजन के संदर्भ में और कुछ विशेष बातें। प्रश्न, ऊपर जो पूजक और पूजकाचार्य के लक्षण बतलाए हैं, क्या पूजक के लक्षण बतलाए हैं, पूजकाचार्य के लक्षण बतलाए हैं, वे स्पर्श शूद्र में भी घटित होते हैं या नहीं?
स्पर्श शूद्र में भी घटित होते हैं क्या वे सभी लक्षण जो ऊपर ये सब लक्षण बतलाए हैं, माने क्या उसमें भी ये सारी बातें लागू हो सकती हैं? माने जो शूद्र है, लेकिन शूद्र दो तरह के कहे थे ना पहले भी, एक तो स्पर्श कहे थे जिन्हें छुआ जा सकता है, और एक ऐसे जो अस्पृश्य हैं जिनके छूने के संदर्भ में शास्त्रकार निषेध करते रहे हैं। ये सब बातें पुराने समय में तो बहुत चला करती थी, आज के समय में लोग इन बातों को मानते नहीं हैं, ये सब बातें चलती नहीं हैं। तो अब ये कह रहे हैं कि जो भाई उच्च आचरण जिसका दिख रहा है, थोड़ा बहुत स्पर्श दिखाई दे रहा है, क्या उसमें भी ये सारे लक्षण हो सकते हैं क्या? निरभिमानी और इस तरह से सब हो तो वो सब करा सकता है क्या? ये इस तरह का प्रश्न है यहाँ पर, उसका उत्तर देते हैं तीन सौ बावन नंबर पेज पर। सिद्धांतों में शूद्रों के दो भेद माने गए हैं, एक भोज्य शूद्र और दूसरा अभोज्य शूद्र। अभोज्य शूद्र तो क्षुल्लक हो ही नहीं सकता है, अभोज्य शूद्र वो क्षुल्लक नहीं हो सकता, मतलब अपने यहाँ क्षुल्लक अवस्था पंचम गुणस्थान कही है, और क्षुद्र अवस्था को भी अपने यहाँ इस लेवल तक कहा गया है कि वो पंचम गुणस्थान तक भी उनके हो सकता है। अब आप सोचिए, जिनके भले ही क्षुद्र कुल में पैदा हुए हों, लेकिन शूद्र कुल में पैदा होने पर भी उनके पांचवां गुणस्थान तक संभव है, तो वे स्पर्श शूद्र की ही बात है, भोज्य शूद्र की ही बात है। अभोज्य जो होते हैं वे क्षुल्लक हो ही नहीं सकते, मतलब उनके पांचवा गुणस्थान नहीं हो सकता, और भोज्य शूद्र क्षुल्लक हो सकता है। सो भोजन के समय लोहे का पात्र रखता है और मुनि संग में रहता है। देखा क्या आपने? अपने जो क्षुल्लक जी वगैरह होते हैं ये पात्र रखते हैं। मुनिराज पाणी पात्री होते हैं। पाणी मतलब होता है हाथ, पाणी पात्री, हे पाणी पात्री वीर जिन, मुनिराज पाणी पात्री हैं। पाणी ग्रहण संस्कार होता है ना शादी के समय में, जब विवाह का प्रसंग होता है तो एक रस्म ही कहें उसे, उसे पाणी ग्रहण कहते हैं। पाणी मतलब होता है हाथ, ग्रहण माने पकड़ लेना, माने पाणी ग्रहण संस्कार। अब अब इनका हाथ इनके हाथ में दे दिया, ये पाणी ग्रहण संस्कार है क्या। तो अभी स्टील के पात्र होते हैं क्षुल्लक जी वगैरह के पास में, लेकिन जो स्पर्श शूद्र माने जो भोज्य शूद्र थे और उनके पांचवा गुणस्थान क्षुल्लक अवस्था जिनके यहाँ कही गई है, उनके पास में लोहे का पात्र होता है, मुनि संग में रहते हैं। इस प्रकार का कथन जैन शास्त्रों में मौजूद है। तब कहना पड़ता है कि स्पर्श शूद्र इतनी ऊंची जैन धर्म की प्रतिमा धारण कर सकता है तो क्या जिनेंद्र का पूजन नहीं हो सकता?
पूजक नहीं हो सकता, अवश्य हो सकता है, कहा भी है। माने जब वो इतनी ऊंची प्रतिमाएं धारण कर सकते हैं तो फिर जिनेंद्र का पूजक हो सकता है या नहीं? तो ये कह सकते हैं जिनेंद्र देव के पूजक वे अवश्य हो सकते हैं। उनके किसी भी प्रकार से पूजन करने में निषेध यहाँ नहीं बताया गया है, ठीक है ना। देखिए यहाँ लिख रहे हैं, यद्वन्मलभृतं वस्त्रं शुद्धं नीरेण स्याद्ध्रुवं तपोजलेन धौतो हि जीवः शुद्धो भवेन्महान। सकल कीर्तिकृत प्रश्नोत्तर श्रावकाचार 19 नंबर के परिच्छेद का 57 नंबर का यह श्लोक है। माने पूजन करने का निषेध नहीं है, वैसा पूजन तो कर सकते हैं, सीधी सी बात है भैया। माने किसी भी व्यक्ति को पूजन करने का निषेध नहीं है। हमारे यहाँ जैन परंपरा में पूजन हर व्यक्ति कर सकता है। पूजन, अरे पूजन करना क्यों नहीं कर सकता है वो पूजन? तो फिर आपने इतनी बातें कही थी, पीछे जो लक्षण कहे थे, सुनो, जिस प्रकार मैल लगा हुआ वस्त्र पानी से धोने पर शुद्ध हो जाता है, मैल लगा हुआ था कपड़े पर, लेकिन पानी से धोया और वो शुद्ध हो गया, उसी प्रकार तप रूपी जल से धुल जाने पर अत्यंत नीच पुरुष भी शुद्ध हो जाते हैं। क्या समझ में आ रही है? क्या बात कह रहे हैं भाई साहब? जो अत्यंत नीच पुरुष होते हैं वे भी, उनके लिए भी इस तरह की बात कही है, शुद्ध हो जाते हैं। बिल्कुल व्रतों का आचरण हो गया, शुद्ध हो गए, नियमों का पालन करने वाले हो गए, बारह प्रकार के व्रतों से युक्त हो गए, गुणस्थान उनका पांचवां हो गया। न केवल व्रती, यहाँ तो क्षुल्लक अवस्था तक पहुंचने तक की बात कह दी है उनके लिए, क्योंकि पंचम गुणस्थान का प्रथम लेवल है पहली प्रतिमाधारी, पंचम गुणस्थान का दूसरा लेवल है दूसरी प्रतिमाधारी। दूसरी प्रतिमा में व्रत प्रतिमा है, अणुव्रती हो गए हैं, अणुव्रती तो दूसरी प्रतिमा में ही हो जाते हैं। फिर और आगे बढ़े, व्रत प्रतिमा के बाद में सामायिक प्रतिमा, प्रौषध प्रतिमा, और फिर आगे बढ़ते हुए चौथा, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं प्रतिमा तक पहुंच गए हैं। और उस ग्यारहवीं प्रतिमा में जब एक क्षुल्लक अवस्था रूप भी हो सकते हैं, भले ही शूद्र हो, तो ये कह रहे हैं अरे पूजन तो बहुत पीछे छूट गई। यदि वे पूजक नहीं होते तो वे कैसे सामायिक करते, कैसे प्रौषधोपवास करते, कैसे अणुव्रती होते, कैसे वे, अ, ये सब बातें होती, मुनि को भोजन दे फिर निज करे, कैसी कैसी बातें जो कही हैं उनके संदर्भ में, माने बारह प्रकार के व्रत धारण करने वालों के संदर्भ में, ये सब बड़ी कठिन होती बात।
देखिए ये लिख रहे हैं और भी कहा है, माने पूजन करने के संदर्भ में कोई निषेध नहीं है भाई साहब, हर व्यक्ति को पूजन करने का अधिकार है, स्वाध्याय करने का अधिकार है। देखिए और भी कहा है, एक और प्रमाण यहाँ प्रस्तुत करते हैं। भुक्ति मात्र प्रदाने तो का परीक्षा तपस्विनाम ते संत संत संतो वा शूद्रो दानेन शुध्यति। यहाँ पर बतलाया गया है कि शूद्रो दानेन शुध्यति, अर्थात शूद्र को दान देने से शुद्ध माना है, शूद्र को दान देने से शुद्ध माना है। तो शूद्र पूजन करने का अधिकारी स्वयं सिद्ध है, क्योंकि पूजन से भी आहार दान उत्तम माना है। पूजन करने से भी आहार दान को उत्तम माना है। अतः इन विशेषणों से अर्थात शास्त्राज्ञा आज्ञा से शूद्र अवश्य भगवान का पूजन कर सकता है। क्या समझ में आ रही है? माने वो दान दे सकता है, माने वो आहार दान दे सकता है, माने वो दान देने का अधिकारी है। वो भोज्य शूद्र कह करके पुकारा है उसे, वो शूद्र व्यक्ति भी वो आहार दान दे सकता है, मुनिराज को आहार दान दे सकता है। तभी तो वो प्रतिमाधारी होंगे, तभी तो वो एक क्षुल्लक स्थिति तक पहुंचेंगे। इसलिए तो फिर इससे तो पूजन करना तो बहुत, मतलब जब आहार दान देना, आहार दान तो बहुत उत्तम क्रिया है भाई साहब। आहार दान देने तक के योग्य जब बतला दिया गया है तो फिर पूजन करने के योग्य क्यों नहीं बतलाएंगे? ये तो अवश्य ही होता है, है ना, ये तो अवश्य ही सिद्ध हो गई। फिर प्रश्न कि साहब ये जो बातें आपने कही है, ये बातें तो आपने भोज्य शूद्र के संबंध में कही है, अभोज्य के बारे में क्या होगा? हैं? माने अस्पर्श शूद्र का क्या होगा? स्पर्श शूद्र की कही है आपने तो बात, स्पर्श की बात कही, अब अस्पर्श वालों का क्या होगा? प्रश्न है, क्या अस्पृश्य शूद्र भी स्पृश्य शूद्र के समान अधिकारी है अथवा कुछ अंतर है? कुछ अंतर है क्या इसमें? जवाब लिखते हैं, अस्पृश्य शूद्र भी जिनेंद्र भगवान के पूजन का अधिकारी है। क्या वो भी भगवान के पूजन का अधिकारी है? अस्पृश्य है तो भी हाँ, परंतु स्पृश्य शूद्र के और इसके पूजन करने में अंतर है। पूजन तो कर सकता है लेकिन पूजन करने में अंतर है। ये क्या अंतर है भाई साहब? स्पृश्य शूद्र जो प्रतिमा वेदिका में है उनका पूजन करता है और अस्पृश्य केवल मानस्तंभ की प्रतिमाओं का ही पूजन करता है। ओहो, समझ में आ रही है बात?
ये कैसी कैसी बात लिख रहे हैं भाई साहब यहाँ। माने जो स्पृश्य हैं, जो भोज्य हैं, वे तो मंदिर में आकर के पूजन करें, वेदिका के सामने, भगवान के सामने बैठ कर के पूजन करें, लेकिन जो अस्पृश्य हैं उनके पूजन करने का विधान ऐसा बतलाया है, मानस्तंभ की प्रतिमाओं का पूजन करें। माने एक प्रकार से हम यह भी कह सकते हैं कि जो मानस्तंभ के जो निर्माण हुए, निर्माण हुए हैं, वे मानस्तंभों के निर्माण जो कि इन कृत्रिम मंदिरों के अंदर मानस्तंभों के निर्माण हैं, ये सब मानस्तंभों के निर्माण उन अस्पृश्य शूद्रों के लिए किए हैं, जन सामान्य के लिए किए हैं, अन्य जाति कुल वालों के लिए किए हैं, तिर्यंचों के लिए किए हैं, पशुओं के लिए किए हैं। अरे वे लोग भी मतलब पूजन कर सकें भगवान का, वे लोग भी दर्शन कर सकें। बोलो कैसी कैसी बातें हैं ये, किस किस तरह से ये बात कह रहे हैं। माने यहाँ तो तिर्यंचों की भी बात करने वाले हैं, इतने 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 ऊंचे लेवल पर जाकर के बात कर रहे हैं, तिर्यंच गति के जीव भी पूजन कर सकते हैं। देखिए, बस मंदिर के अंदर आने का, मंदिर के अंदर नहीं प्रवेश की बात कही गई है, उसका निषेध किया गया है। माने उससे दूषण आता है समझ लीजिए, या वो अयोग्य है, जाते भी नहीं है कहीं भी। ये सब बातें सहज ही सिद्ध है, सब लोग इसमें कोई उनको भी नहीं लगता है और सारी दुनिया इन सब बातों को जानती है कि भाई ये, ये मंदिर में, ये मंदिर में कैसे जा सकते हैं, मंदिर के अंदर कैसे प्रवेश कर सकते हैं, वहाँ जा कर के कैसे पूजन कर सकते हैं। लेकिन जो स्पृश्य है, भले ही शूद्र हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वे पूजन कर सकते हैं, मंदिर जा सकते हैं, सब काम कर सकते हैं, है ना। पर्यायगत योग्यता भी मान सकते हैं, ऐसा ही है, पर्यायगत योग्यता की ही बात है वास्तव में। तो अब क्या करें, ऐसे गोत्र कर्म बांध करके जन्म लिया है उन्होंने, हाँ, लेकिन वर्तमान में यदि वे भव सुधारते हैं, अपने परिणाम सुधारते हैं, तो अवश्य ही उत्तम कुल में जन्म लेकर के वे भगवान भी बन सकते हैं। माने ये कोई बपौती नहीं है यहाँ, यहाँ तो पर्यायगत योग्यता के संदर्भ में बात कही जा रही है। वर्तमान स्थिति ऐसी नहीं है। वर्तमान स्थिति तो ऐसी है कि हम भी कपड़े पहने पहने भगवान नहीं बन सकते हैं, मुनि नहीं कहला सकते हैं। तो ये सब बातें हैं, इसलिए किसी तरह की कोई यहाँ किसी के ऊपर कोई कमेंट नहीं है, किसी की कोई निंदा आलोचना नहीं है। और मनुष्यत्व की अपेक्षा से, सैनी पंचेंद्रियत्व की अपेक्षा से हम बराबर उन्हें यथा योग्य रीति से जो उनके योग्य है उस रीति से हम उन्हें मानते हैं और स्वीकार करते हैं। लेकिन फिर भी जो बात जिस रीति से कही गई है उसे उस बात को तो स्वीकार करना ही होगा।
है ना। माने उनके लिए यहाँ मानस्तंभ प्रतिमाओं की बात कही है, मानस्तंभ के दर्शन करो भैया, तुम करो, कोई बात नहीं। अब तुम्हें ये तो लगना चाहिए कि हमने पूर्व में कुछ खोटे काम किए थे, इस वजह से देखो आज, आज हमारी ये स्थिति है। कम से कम अब तो हम ऐसे खोटे कार्य नहीं करें, हीन कार्य नहीं करें जिसके कारण भविष्य में इस तरह की दुर्दशा का शिकार होना पड़े। क्या देखिए लिख रहे हैं ये, यहाँ लिख रहे हैं इस तरह से आगे, अस्पृश्य केवल मानस्तंभ की प्रतिमाओं का ही पूजन करता है, क्योंकि इसके लिए मंदिर के अंदर जाना वर्जनीय है। मंदिर के अंदर प्रवेश करना वर्जनीय है। वो मुनि भी नहीं बन सकता है। मुनि बनने का विधान तो दोनों ही के लिए नहीं है, दोनों ही प्रकार वालों के लिए मुनि बनने का विधान नहीं है। इनके लिए, स्पृश्य वालों के लिए उत्कृष्टतम पंचम गुण स्थान होने की बात कही है। बस पंचम गुण स्थान हो सकता है। इस भव में मुक्ति नहीं होगी, आगामी भवों में वे अपना भव सुधार कर, वे अपना परिणाम सुधार कर आगामी भवों में वे भगवान बन सकते हैं, परमात्मा बन सकते हैं, मुक्ति की प्राप्ति कर सकते हैं, है ना। देखिए, और जैन धर्म जीव मात्र के उपकार करने वाला है, अतः इसमें दोनों शूद्रों के लिए आत्मकल्याण का मार्ग बताया गया है। भैया जैन धर्म सबके कल्याण के लिए है, माने ऐसा नहीं है कि हमने उन्हें अछूत कह करके उन्हें दूर भगा दिया। आप कर सकते हैं पूजन, आप भी सुनिए, आप बैठिए, बाहर बैठिए, आप जिनवाणी की बात सुनिए, आप समझिए इन सब बातों को, समझने का प्रयत्न कीजिए। कितना मतलब जैन धर्म की उदारता को भी महाराज साहब यहाँ बतला रहे हैं और यह भी कह रहे हैं कि इस उदारता को कोई व्यक्ति शिथिलाचार के रूप में ग्रहण न कर लेवे। बराबर मतलब जो जैसा कहा गया है क्या वैसा उसको स्वीकार करना चाहिए। आत्मकल्याण का मार्ग बतला दिया, इसका मतलब मंदिर आकर के पूजन करने की योग्यता जिनमें कही है वे पूजन करेंगे बराबर रीति से, तो वो कल्याण को प्राप्त होंगे, उनका भाव सुधरेगा। और जो व्यक्ति पूजन करने के योग्य नहीं है, मतलब मंदिर आकर के वे मानस्तंभ के सामने खड़े होकर के या दूर छत से या दूर खड़े होकर के जिनेंद्र देव की प्रतिमा को निहार सकते हैं और पूजन कर सकते हैं। इस तरह से आत्मकल्याण का मार्ग तो सभी के लिए खुला हुआ है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं पिताजी स्वर्गीय श्री नागरदास जी टिम्बडिया एवं माताजी स्वर्गीय रीवा बहन जी टिम्बडिया की पुण्य स्मृति में उनकी पुत्र वधू श्रीमती रूपा जी टिम्बडिया एवं परिवार, राजकोट, गुजरात।